जब भी आपका रोटी सब्जी खाने का मन ना हो तो एक बार ये उड़द दाल की खिचड़ी की रेसिपी आप जरूर ट्राई कीजिए। तो हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे चैनल traditional Flavour में। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। उड़द दाल की खिचड़ी बनाने के लिए सबसे पहले हमने एक कप चावल लिए हैं। चावल को हम दो से तीन बार अच्छे से धो लेंगे जब तक कि साफ पानी नहीं आ जाता। तो ये देखिए, इसको हमें अच्छे तरीके से धोना है। ये पानी निकाल देंगे। चावल को हम आधे घंटे के लिए भिगो कर रखेंगे। अब हमने ली है आधा कप उड़द दाल। इसे भी हम अच्छे से धो लेंगे दाल को दो से तीन बार और आधे घंटे के लिए भिगो कर रख देंगे। आप दाल चावल को बिना भिगोए भी बना सकते हैं। जब भी आपको जल्दी हो बनाने की तो आप इसे अच्छे से धोकर ऐसे ही बना लीजिए, तब भी ये खिचड़ी बहुत अच्छी बनती है और टेस्टी भी। तो ये देखिए, अभी मैं इनको आधे घंटे के लिए भिगो कर रख रही हूँ। और ये देखिए, मैंने कुछ खड़े मसाले लिए हैं इसे बनाने के लिए। एक तेजपात का पत्ता, दो लौंग, पाँच छह काली मिर्च लिए हैं, एक दालचीनी का टुकड़ा और ये बड़ी इलायची ली है। बड़ी इलायची को मैंने देखिए इस तरीके से खोल दिया है। और इस तरीके से खोल कर ही हम इसे डालेंगे, जिससे बहुत ही अच्छी खुशबू आएगी। ये देखिए, और ये दो हरी मिर्च लिए हैं मैंने बारीक कटी हुई। आप अपने हिसाब से थोड़ी कम ज़्यादा कर सकते हैं। एक इंच बारीक कटा हुआ अदरक का टुकड़ा और बारीक कटा हुआ हरा धनिया और आधा कप मैंने ली है मटर। अब कुकर में हम दो चम्मच देसी घी गरम करेंगे। आप इसके जगह रिफाइंड ऑयल भी ले सकते हैं। देसी घी में ये खिचड़ी और भी ज़्यादा टेस्टी बनती है। इसमें हम डालेंगे एक छोटा चम्मच जीरा, एक चुटकी हम इसमें डालेंगे हींग। ये हींग बहुत ही अच्छी क्वालिटी की है तो इसलिए मैंने थोड़ी कमी डाली है। और इसमें हम ये सारे खड़े मसाले डाल देंगे। अब इसमें हम डालेंगे बारीक कटी हुई हरी मिर्च और बारीक कटा हुआ अदरक। हल्का सा फ्राई करेंगे। देखिए, हल्का सा फ्राई कर लिया है। अब इसमें हम डालेंगे भीगे हुए चावल। जिस पानी में हमने चावल को भिगोया था वो पानी हमें नहीं डालना है। उस पानी को निकाल कर हम ये चावल डाल देंगे। अब इसमें हम डालेंगे दाल, तो इसे भी हमें पानी निकाल कर ही डालना है। स्वाद अनुसार इसमें हम डालेंगे नमक, आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे और इसमें मैं ये डाल रही हूँ मटर। आप इसमें और भी सब्जियां ऐड कर सकते हैं, अपनी पसंद की जो भी सब्जियां आपको पसंद हैं आप इसमें डाल सकते हैं। एक छोटा चम्मच इसमें हम डालेंगे चिली फ्लेक्स। आप इसकी जगह लाल मिर्च पाउडर भी डाल सकते हैं। एक मिनट हम इसको फ्राई करेंगे घी में, ऐसे ही जैसे चावल खिले खिले बनते हैं। बहुत ही आसान सी रेसिपी है। 10 से 15 मिनट में आप इसे बना के तैयार कर सकते हैं और खाने में भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है खिचड़ी।
आप भी एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो ये देखिए मैंने एक से दो मिनट इसको इस तरीके से फ्राई कर लिया है। अब इसमें हम डालेंगे पानी। तो मैं इसमें डाल रही हूँ तीन कप पानी। मैंने एक कप चावल लिया था और आधी कप दाल। तो इसका दोगुना हमें डालना है पानी। तो मैंने इसमें तीन कप पानी डाला है। अब हम कुकर बंद कर देंगे और हाई फ्लेम पर हम इसमें एक सीटी आने देंगे। तो ये देखिए एक सीटी आ गई है। अभी हम गैस बंद कर देंगे और अपने आप इसका प्रेशर निकलने देंगे। उड़द दाल की ये खिचड़ी बनके तैयार है। ये देखिए कितनी ज़्यादा खिली खिली खिचड़ी बनी है और बहुत ही जल्दी बनके तैयार हो जाती है। ये देखिए बहुत ही ज़्यादा खिली खिली खिचड़ी बनके तैयार हुई है और खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी। जब भी आपका रोटी सब्जी खाने का मन ना हो तो आप ये रेसिपी ट्राई कर सकते हैं। बहुत ही जल्दी बन जाती है। आप भी एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए, कमेंट में भी ज़रूर बताइए आपको ये रेसिपी कैसी लगी। तो चलिए हम इसे सर्व करते हैं। दही, अचार, चटनी के साथ ये खिचड़ी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। रेसिपी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, कमेंट, शेयर ज़रूर कीजिए। और आप अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए thank you and bye bye.